तो हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल एयर एजुकेशनल हब स्वाधत करता हूं मैं अपने सी यूट्यूब चैनल पे एयर एजुकेशनल हब में तो फ्रेंड्स जैता कि मैं आप लोग को बता दूँ आज एंटीय ने बड़ी भोश्णा की है और आप लोग सभी को पता है यह वन अगोस्त को कंप्लीट होगी ठीक है तो इससे पहले अभी इसकी रजिस्ट्रेशन डेट नहीं आई है और कुछ ऐसे अभी न्यूस सामने आ रहे हैं जैसा कि इसमें जो इसका पैटन हो गया और भी कुछ इसमें बहुत सारा न्यूस इसमे यह सिबीटी पे होगा या फिर एक्जाम कब होगा और एक तो एक कोरोना अभी बढ़ते जा रहा है और ऐसे समय पे हो सकता है कि कई अगर कुछ स्टेट में लॉक्डाउन लगते हैं तो सिचुएशन ऐसी भी आ सकती है कि नीट पोस्पोन हो सकता है ऐसा सिचुएशन आ सक करते हैं कि NTA ने और जिकमत आज क्या पोस्टना की देखिए सबसे पहली बात जो सबसे बड़ी बात देखिए देखिए एक बात में भी बात धिशान से सुनिए जो भी स्टुटेंट दो दो बार एक चीज की प्रिपेशन करते हैं जैसा कि कोई भी पहले क्या एक 2020 या फि एक टुस्ट तो पहले क्या था पहले था क्या पहले नीट नहीं था किक्ता मयICA जो था पार उसके बाद यी vote है जितलर नटकर को गया तो आपको पहले तीन तीन एक्जाम देने पड़ते थे, नीट का अलग से एक्जाम होता था, एम स्मस्तों आपका अलग से एक्जाम होता था, laisवेली, और अपको बात सांगे आई है, अब जितनAS अए ब मदां होगा, तो आपका आपका है था कि नीट के थुरू नीट देखे अभी यह जो रूल है जो टाइम है बिल्कुल सही है अभी आप लोगे एक न्यूस सामने आया होगा कि बीसी नर्सिंग जो है वह अगर आप लोगो को करना है कि नहीं को भी तो वह आपका अड्मिशन नीट के थुरू ही होगा कि पहले क्या होता था बेसी नर्सिंग के लिए आपको अलग से करना पड़ता था और आयुष मंत्राले हो गया और पुछ पुछ ऐसे प्रकलिटीज हैं जिसके लिए आप लोगों को नीट का ही जरूत पड़ेगा अब ठिक है तो बीसी नर्सिंग यह बहुत ही इंपोर्टे कि जित्मर ने भी आज घोशना कर दिया है कि जो जित्मर जो जित्मर है जवालाल नहरो इंसिजूट उन्होंने यह कहा है कि आप लोगों का जो नीट में मार्क्स आएगा उसी के अक्वार्डिंग यहाँ अप लोगों को यहां पर एड्मिशन मिलीगी जो भी जन्हों सिर्थ ने के बाद परशान हो जाते हैं कुछ मार्ट से रह जाते हैं तो अगर वह सोचते हैं के मुझे कने ऐड्मिशन मिल जाए उनका एक साल भरबात नहीं हो तो बच्चे क्या करते हैं फिर दूसरा इ इंटर्स देते हैं तो उससे बेटर है कि जितने भी स्टुडेंट है पहले देखी क्या था आप इसके लिए प्रिपेशन कर रहे हो फिर जितना भी आप लोग यह सब है यह सब के लिए आपको अलग से आपको प्रिपेशन करना पड़ता था बड़ देखिए कभी अब अब सिच्वेशन लगबग आ रही है कि सभी एक्जाम जो है एक साथ नीट ले लिया जाएगा और नीट के माक्स के अखॉडिंग यहां पर कॉलेज हो जाएंगी जो कि बहुत ही सही रहेगा ताकि आप लोग का जो भी साल है वह बरबाद नियब होगा जिनका जो भी माक्स था कि नर्सिंग जो करना चाहते हैं उनके लिए कोई इंट्रेंस लिया नहीं जाएगा अलग से उनको नीट पर ही उनको इंट्रेंस देना होगा ठीक है दूसरी बात कर लेते हैं नीट के फॉर्म फिलिंग तो देखिए सर अभी कुछ दिन पहले दैनिक जागरन ने कहा थ कि लगबग 102 दिन लगेगा टाइमिंग उसके बाद इसकी वेट है फॉर्म फिलिंग की वह यहां पर बता दी जाएगी और यह फॉर्म फिलिंग जो है वह स्टार्ट हो जाएगा तो यह बात बिल्कुल कुछ तरह से सही भी है अभी देखिए आज संडे था लगबग कल मं मंडे में फिर यह मीटिंग होनी है अभी और मीटिंग होने के बाद यह घोष्णा हो सकती है कि आप लोग का फॉर्म फिल है वो कब होगा ठीक है दूसरी बात मैं कहा दूंग नीट 2021 एक ओवस्ट कुमने वाली है यह बात से आप लोग अववस्ट होगे ठीक है तो फॉर् मैं आप लोगों को बतला दूंघा थाकि मे डिया काम रहे लोग मैं तो होता है कि मय मई तब स्क्रीकेट कर दोटेशिकाश्च और यहां วस्ट यूचत जिनका EWS बना होगा है वो ज़रूर इस बार तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपका EWS बना है तभी उसका यहां पर नमबर डालना है अन्यथा नहीं डालेगे कि जब आपका काउस्लिंग होगा उस दौरान अगर आपसे मांग लिया जाएगा तो फिर आपको वहाँ पर काउस्लिंग में दिक्कत आ जाएगी ठीक है तो यह दो नियूस थे और फॉर्म थिलिंग के डेट और जरकन कंबाइन के देट थे ठीक है तो आई होप आपको यह उते नई वीडियो के सा सब्सक्राइब कर लेजी सकते हो ठीके-चलि मिलते हैं वीडियो के सामय ख Columbus होते चेमेस्ट्री और बॉट्वार। तो प्लीज आपनों उसको जहुत देख सकते हो ठीक है चलिए मिलते हैं जुड़ी बाइं तब तक के लिए धन्युक्त